अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Mann Jogi. Aaliya जिसके पास कोई ठिकाना नहीं सवाए भाई के, और अब जब वो मस्जिद से भाग कर आई तो भाई के घर आई। यहाँ पर भाई और भाभी को कॉन्फिडेंस में लेकर सब कुछ बता देती है कि शबीर से उसकी तलाक हो चुकी है, अब इब्राहिम ही उसका शौहर है। जब भाई को सारी दास्तान सुनाई तो भाई की आंखें भी भर आई, दिल भर आया। अभी सब बातें कर ही रहे थे कि दरवाजे के ज़ोर ज़ोर से बजने की आवाज़ आई। सबको लगा कि जैसे शबीर है, लेकिन यहाँ पर जैसे ही दरवाजे पर भाई ने आवाज़ लगाई तो कोई और था, इसलिए दरवाज़ा खोल दिया। इससे पहले आलिया और इब्राहिम भी कमरे में चले गए। आलिया और इब्राहिम अभी भी एक दूसरे से अनजान हैं, ना आशना हैं। अभी भी एक दूसरे के साथ वक्त गुजारेंगे तभी तो आशना हो पाएंगे। और ये भाई का घर ही है जहाँ पर ये एक दूसरे के साथ वक्त गुजारेंगे और भाई फिर इन दोनों की शादी भी करवा देगा सही तरीके से, क्योंकि अभी तो सिर्फ निकाह हुआ है, धूमधाम से इनकी शादी भी होगी, लेकिन उससे पहले बहुत से ट्विस्ट एंड टर्न से गुजरना होगा इन्हें। जैसे ही भाभी ने सारी दास्तान सुनी आलिया की, उसे तो अपने लाले पड़ गए कि एक नंद आकर उसके चूल्हे पर बैठ जाएगी तो वो कैसे आज़ादी से रह पाएगी। इसलिए तो भाभी चोरी छुपे आलिया के ससुराल में फ़ोन करना चाहती है उसकी सास को, ताकि वो लोग आकर आलिया को ले जाएं। भाई ने जब देख लिया तो अपनी बीवी पर भड़कने लगा, क्या कर रही हो तुम? जब आलिया ने सब कुछ बता दिया उसके उस घर में कोई जगह नहीं, तो तुम उन्हें फ़ोन क्यों कर रही हो? रखो फ़ोन अपना नीचे। तो भाभी कहने लगी, आप समझते नहीं इसकी बातों को, वो उसकी सास का फ़ोन नहीं आया था कि लड़ाई की वजह से ये घर छोड़कर भाग गई, हो सकता है कि वो कोई और बात हो। आपने सिर्फ आलिया की बात सुनी, अभी उन लोगों की बात नहीं सुनी। मैं उन्हें फ़ोन करके यहाँ पर बुलाना चाहती हूँ क्योंकि मुझे लगता है ये तलाक का मामला नहीं, आशिकी माशूकी का है। जैसे आलिया इस लड़के को चाहने लगी है तभी तो उसके साथ भागकर यहाँ तक आ गई, ताकि हम इसे सहारा दें, हम इतना बड़ा गुनाह नहीं कर सकते। लेकिन भाई को अपनी बहन पर पूरा यकीन है, वो जानता है कि उसकी बहन ऐसा कदम नहीं उठा सकती, इसीलिए तो वो अपनी बीवी को फ़ोन ही नहीं करने देता। यहाँ तक कि आलिया और इब्राहिम को एक अलग कमरा दिया जाता है जहाँ पर उनकी प्राइवेसी बरकरार रहे, जहाँ पर वो आराम से सो सकें, जाग सकें, बात कर सकें। लेकिन अकेले कमरे में भी दोनों एक दूसरे से ठीक तरह से बात करते ही नहीं, साथ में सोना तो बहुत दूर की बात है। दोनों अलग अलग सो रहे हैं, लेकिन आलिया को तो नींद ही नहीं आती। इब्राहिम की मासूमियत पर जैसे वो मर मिटी है। अब यहाँ पर अगले ही दिन आलिया और इब्राहिम को एक चर्च में दिखाया गया। चर्च में तो क्रिश्चियंस हुआ करते हैं, और अगर ये लोग क्रिश्चियंस हैं, क्रिश्चियंस के मज़हब को शो कर रहे हैं, तो फिर हलाला कैसा, फिर तलाक कैसी, उनके तो कोई और ही रस्म हुआ करते हैं।
अब यहाँ पर यह जानना बहुत ज़रूरी है कि ये लोग या तो दुनिया वालों के डर से छुपने के लिए कुछ देर के लिए यहाँ पर आकर बैठे हैं या फिर कुछ और। ये सिचुएशन देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि आखिर दोनों चर्च में आए तो आए क्यों। लेकिन फ्रेंड्स, ये ड्रामा वाकई एक मास्टरपीस है जिसमें अगले एक साथ में जाकर हमें बहुत ज़बरदस्त से सीन देखने को मिलेंगे। अभी तो ये ड्रामा हमें थोड़ा सा डार्कनेस में दिखाया जा रहा है, लेकिन फिर आलिया और इब्राहिम की ज़िंदगी में रोशनी भी आएगी, सवेरा भी होगा और वो सब कुछ देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। फ्रेंड्स, आपको इस एपिसोड का ये छोटा सा रिव्यू अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो बहुत आसानी से देख सकें। अल्लाह हाफिज़।